चालीस की एज के बाद या फिफ्टीज़ के बाद, फोर्टी फिफ्टी के बाद जो एज आती है ना हमारी, उसमें cholesterol की प्रॉब्लम होने बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो जाती है, यदि हम अपनी डाइट का ध्यान ना रखें तो। और हार्ट भी उसके कारण वीक हो जाता है, हार्ट अटैक आने का खतरा भी रहता है अगर cholesterol बढ़ता जाए तो। आज मैं आपके लिए ऐसी ज़बरदस्त रेमेडी लाई हूँ, cholesterol की प्रॉब्लम आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी, ब्रेन स्ट्रोक भी आपका नहीं होगा, ब्रेन की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, हार्ट भी स्ट्रॉन्ग होगा। इसलिए video को स्किप ना करें। video थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, पसंद आए सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करें। लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि रिजल्ट कैसे मिल रहे हैं और किन टॉपिक्स पर आप फ्यूचर में video देखना चाहते हैं। लाइक करते हैं ना, लाइक करने से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और कमेंट बॉक्स में आप मेरे साथ रिजल्ट शेयर करते हैं तो मुझे इतना अच्छा फील होता है और भी हार्ड वर्क करने की इंस्पिरेशन मुझे मिलती है। और टॉपिक बताएंगे और भी अच्छी अच्छी video आपको देखने को मिलेगी। फ्रेंड फैमिली के साथ मेरी video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे उनको भी बेनिफिट मिल सके मेरी video के, मेरे रेमेडी के, वो भी ठीक हो सकें बीमारी से। cholesterol की प्रॉब्लम क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा खतरनाक रूप लेती जा रही है क्योंकि हमारा खान पान ठीक नहीं है। जितना आप शेयर करेंगे ना उतना और लोग भी ठीक होंगे, बेनिफिट मिलेंगे उनको भी। इसलिए शेयर ज़रूर करें। लाइक और सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है, लाइक और सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाइए। आज की रेमेडी बिल्कुल ज़बरदस्त होने वाली है और इतनी ईजी है, किचन के प्रोडक्ट से ही आपके घर में ईजी तरीके से आसानी से बन जाएगी। इसलिए video में छोटे छोटे टिप्स मैं देती रहती हूँ, video को स्किप करने की गलती बिल्कुल ना करें जिससे पूरे बेनिफिट आपको मिल पाएंगे। टिप आपसे मिस हो जाएंगे यदि आप स्किप करेंगे तो। और आपको क्या करना है, हमेशा मेरे चैनल पर आए हैं तो खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, पॉजिटिव रहिए, नेगेटिविटी को खुद से दूर रखें। हमेशा खुश रहिए, खुश रहेंगे ना आप देखिएगा सारी बीमारियां आपकी फिफ्टी परसेंट तो वैसे ही ठीक हो जाएंगी। और प्रिकॉशन से रहिए, हेल्दी चीज़ें खाइए, वर्कआउट कीजिए जिससे आपको पूरे बेनिफिट मिले रेमेडी के भी और आप अच्छी और खुशहाल लाइफ जी पाएँ। ज़्यादा देर ना करते video को स्टार्ट करती हूँ। Let's get started. Hello my beautiful and wonderful family, welcome back to my channel typical health. Most warm welcome to my channel typical health. Typical health पे आपका मैं तहे दिल से स्वागत करती हूँ। मेरे चैनल पर आपको हर तरह की रेमेडी देखने को मिलेगी, चाहे वो स्किन केयर हो, हेयर केयर हो या फिर हेल्थ केयर हो। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि ऑल इन वन चैनल है मेरा। आपको हर तरह की रेमेडी एक ही चैनल पर और कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, देखने को मिल जाएगी। फोर्टी से फिफ्टी यानी चालीस से पचास की एज में, चाहे महिला हो, पुरुष हो, लेडीज़ जेंट्स, सभी के अंदर मतलब हम अपना ध्यान नहीं रखेंगे इस एज में तो cholesterol की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। cholesterol सारी बीमारियों की जड़ है। cholesterol का हम ध्यान नहीं रखेंगे तो दिल भी हमारा कमज़ोर हो जाता है, हार्ट अटैक आने का खतरा रहता है। हार्ट अटैक आजकल पता ही नहीं लगता किस टाइम, मतलब हार्ट हमारा इतना वीक हो जाता है, cholesterol चेक नहीं कराते, ब्रेन स्ट्रोक का खतरा भी बना रहता है। क्योंकि खान पान ठीक रही है, किसी भी टाइम हम खाते पीते रहते हैं, फास्ट फूड खाते रहते हैं, हेल्दी फूड बिल्कुल इंजॉय नहीं करते। हेल्दी फूड खाएंगे तो इन समस्याओं से आपकी दूरी बनी रहेगी, डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, cholesterol भी आपका बिल्कुल ठीक रहेगा, हार्ट भी आपका स्ट्रॉन्ग रहेगा, हार्ट अटैक का खतरा बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, बीमारियों से आप बचे रहेंगे।
अपने cholesterol का ध्यान नहीं रखेंगे, दिल हमारा कमज़ोर होता चला जाता है और बहुत सारी ख़तरनाक बीमारियों के हम शिकार हो जाते हैं। ब्रेन स्ट्रोक आने का ख़तरा रहता है, डायबिटीज़ हो जाती है। डायबिटीज़ जो बहुत ज़्यादा घर घर में होने लगी है मतलब, और इससे बीपी भी हाई रहने लग जाता है, cholesterol लेवल हमारा बढ़ता जाए तो बहुत सारी बीमारियों के हम शिकार हो जाते हैं। इन बीमारियों के साथ साथ हाइपरटेंशन के शिकार भी हो जाते हैं। शरीर में हाई cholesterol को कंट्रोल में लाने के लिए क्या करना चाहिए, मैं आगे आपको बताऊंगी घर पे रहते ही। यह है बीट रूट यानी चुकंदर। चुकंदर को हम डेली अपनी डाइट में शामिल करें। सैलेड के रूप में तो खाते ही हैं, पर हमें कोशिश करनी है इसका जूस लेने की। सैलेड फ्रूट को तो ज़्यादा खाएं ही, बीट रूट की सैलेड भी हम खाते हैं, पर हमें क्या करना है, इसका जूस लेना है। कैरेट वगैरह के साथ मिक्स करके कद्दूकस करके इसका जूस निकाल लीजिए, या फिर खाली बीट रूट का जूस भी, चुकंदर का जूस भी हम ले सकते हैं। cholesterol इससे बहुत ज़्यादा कंट्रोल में रहता है। चुकंदर एक तरह की मुसला जड़ होती है, इसका डेली सेवन करें तो cholesterol तो कंट्रोल में रहेगा ही, ब्रेन स्ट्रोक का खतरा भी बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, हार्ट भी हमारा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। इसमें बहुत तरह के गुण पाए जाते हैं। इसमें antioxidant, anti inflammatory, phosphorus, vitamin B आदि पाया जाता है। इसलिए इस जूस को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। उसके बाद है करेला। करेला एक सब्जी की तरह हम खाते हैं, अलग-अलग तरीके से हम इसको बनाते हैं, स्टफ भी बनाते हैं या कट करके भी बनाते हैं। काफ़ी लोगों को करेला पसंद नहीं होता, लेकिन हमें इसे ज़रूर खाना चाहिए। मैं तो कहूँगी करेले का जूस आप खाली पेट डेली पिएँ, सारी बीमारियाँ आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। स्किन की, हेयर की सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व कर देगा। अगर मतलब खाली पेट आपसे नहीं पिया जाता ना करेले का जूस आप निकाल के, तो आप किसी भी टाइम पी लीजिए। मैं तो कहूँगी खाली पेट रेमेडी हमेशा ज़्यादा वर्क करती हैं, इस टाइप की चीज़ें खाली पेट ही लें। इसके अंदर vitamin A, vitamin K, vitamin E, fibre, skin को भी ग्लो करता है बहुत ज़्यादा। स्किन की आपको कोई भी प्रॉब्लम है ना, तो ऊपर मैं आई बटन में लिंक दे रही हूँ, चाहे रेडनेस आ गई है, टैनिंग है, एक्ने हो गई है, स्कार्स हो गए हैं, पिंपल्स के निशान है, या फिर सनबर्न है, ऊपर मैं आई बटन में लिंक दे रही हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिए हैं, इसलिए आई बटन डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेकआउट करें। मैंने ऊपर आई बटन में पूरी प्लेलिस्ट दी है, जरूर चेकआउट कीजिएगा। अमेजिंग रिजल्ट मिले हैं, मैं ट्राई एंड टेस्टेड रेमेडीज़ आपके लिए लेकर आती हूँ, इसलिए आप स्किन ट्रीटमेंट बहुत अच्छा चाहते हैं ना, जरूर चेकआउट कीजिएगा। अगर आपकी हेयर ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है, स्प्लिट एंड्स हो गए हैं, हेयर फॉल, बाल झड़ना बहुत ज़्यादा होता है, बाल बहुत निकलते हैं, या फिर आपको ईचिंग होती है, खारिश रहती है, सिर में डेंड्रफ रहती है, बालों की आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, शाइनी बाल आप चाहते हैं ना, ऊपर आई बटन में मैं लिंक दे रही हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरी प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है। हेयर ग्रोथ आप अच्छी चाहते हैं या चाहते हैं कि हेयर हमारे अच्छे हो जाएं, हेयर में कोई, बालों में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोडक्ट के लिंक भी दिए हैं, जो यूज़ करती हूँ, ट्राई एंड टेस्टेड रेमेडीज़ आपके लिए लेकर आती हूँ। अगर cholesterol की प्रॉब्लम है तो लौकी को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। लौकी की सब्ज़ी हम खाते हैं, ये इतनी फ़ायदेमंद होती है, इसमें 98 परसेंट, अट्ठानवे परसेंट प्रतिशत पानी होता है।
पाचन से जुड़ी समस्याएँ आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएँगी। बहुत हेल्प करती है ये उसमें। डाइजेशन आपका इतना अच्छा कर देगी। लौकी का जूस पीने से ब्रेन स्ट्रोक का खतरा कम हो जाता है। इसका रोज़ाना सेवन करने से हमारा cholesterol लेवल कंट्रोल में आ जाता है, ना के बराबर कर देता है cholesterol की प्रॉब्लम को। यानी cholesterol को पूरी तरह जड़ से ख़त्म किया जा सकता है। सिर्फ एक लौकी का जूस लें या लौकी को ज़्यादा मात्रा में खाएँ। बाद है एलोवेरा। एलोवेरा जूस सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। यह पीने में कड़वा लगता है, लेकिन कई बीमारियों की छुट्टी कर देता है। स्किन और हेयर सभी के लिए बहुत अच्छा होता है। ब्रांडेड कंपनियां स्किन प्रोडक्ट और हेयर प्रोडक्ट में इनका यूज़ बहुत ज़्यादा करती हैं। Face gel, face wash, aloe vera package बनाने, जूस बनाने में इनका यूज़ बहुत ज़्यादा होता है। फ्रेश एलोवेरा जेल का इस रेमेडी के लिए आप कोशिश करें कि यूज़ करें। इसके सेवन से शुगर लेवल कंट्रोल में आता है। एलोवेरा शरीर के सूजन को कम करता है। शरीर में कोई सूजन आ जाती है, कोई भी पेन होता है, उसको ख़त्म करता है। एलोवेरा शरीर की सूजन को कम करने के साथ साथ हाई cholesterol को भी काफ़ी हद तक ख़त्म कर देता है। रेगुलर इसका खाली पेट सेवन करें, पर फ्रेश एलोवेरा जेल आपको कोशिश करनी है लेना है। अगर आपको cholesterol की समस्या है तो हाई cholesterol भी कई बार हो जाता है, दाने जैसे निशान हो जाते हैं, मस्से जैसे निशान, किसी के ब्लैक किसी के वाइट, सफ़ेद काले। ये आइज़ में जाने का भी खतरा रहता है। ऊपर मैं आई बटन में लिंक दे रही हूँ, अमेजिंग रिजल्ट इसके मिल रहे हैं, मैंने आपके साथ शेयर भी किए हैं। अगर आपके बच्चे की आंखों पर चश्मा है या आप ऑनलाइन मतलब इतना ज़्यादा काम हो गया, आंखों पर स्ट्रेस रहता है, बच्चे की आंखें मतलब बहुत ज़्यादा वीक होती जा रही हैं क्योंकि स्ट्रेस के कारण मसल कमज़ोर हो जाती हैं। ऊपर मैं आई बटन में इसका भी लिंक दे रही हूँ, आपकी समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बहुत ज़्यादा आपको आराम मिलेगा अगर आप रेगुलर इनको फॉलो करेंगे तो। चश्मे का नंबर कम भी हो जाए ना, वो भी बहुत बड़ी बात होती है, पर रेगुलर आपको टिप फॉलो करने, एक्सरसाइज वगैरह डेली करनी है। अगर आप चाहते हैं कि हार्ट हमारा स्ट्रॉन्ग हो जाए, डायबिटीज़ की समस्या हमें ना हो, तो आज की रेमेडी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। एक महीने में ही आपका cholesterol लेवल कम हो जाएगा, जड़ से ख़त्म हो जाएगा। ये आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा, इतनी आसान रेमेडी है। वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो सब्सक्राइब करें, या पसंद आई हो लाइक करें बिना बिल्कुल ना जाइए। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, टॉपिक्स भी बताइए और मेरे साथ रिजल्ट भी ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, जिससे आपकी बीमारियां मैं दूर कर सकूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, रेड कलर का बटन है उसे ग्रे कर दीजिए, फिर बेल ऑन हो जाएगी। बेल को आपको तीन ऑप्शन आएंगे, ऑल पे सेट करना है, तभी मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और फ्रेंड फैमिली के साथ मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर करें, जिससे वो भी बीमारियों से बच पाएँ। मेरे चैनल पर आए हैं तो हमेशा खुश रहिए। मिलती हूँ नेक्स्ट अमेजिंग video में नेक्स्ट वंडरफुल रेमेडी के साथ। Till then bye bye.